तीस बत्तीस बरस मैंने ज्योतिष, वास्तु,ध्यान इन विषयों पर काम किया। हमें योगदान देना होगा। यहाँ गुरुकुल में आप आइए, निःशुल्क रेमेडीज़, निःशुल्क राय हम लोग मिलकर दें, जिससे कि भारतीय ज्ञान परंपरा घर घर पहुँचे, लोगों को सुख, समृद्धि और संपन्नता का एहसास हो और वो पुनः अपनी उस विरासत से जुड़े, उस भ्रमित अवस्था से बाहर आए और एक सुखपूर्वक जीवन जिएं। लगभग 170 लोगों ने परसों योगदान लिया। अब इसे और व्यवस्थित करेंगे। अब तक हमने इस परंपरा को, इस संकल्प को पूरा करने की दृष्टि से कुल योगदान 25 योगदान गुरुकुल में किए पिछले बरस में, और 3500 के लगभग टोटल लोगों ने यहाँ से योगदान लिया। और इस बरस हम इसे और बेहतर करना चाहेंगे और बढ़ाना चाहेंगे। मैं पिछले बरस 10 योगदान ही कर पाया, जिसमें 1000 लोगों ने लाभ पाया। हमने लाइफ कोर्स कंडक्ट किया, जिसमें योग, तंत्र और दर्शन शास्त्रों के आधार पर अपना जीवन शैली कैसा होना चाहिए, अपने आप को किस प्रकार से हम संतुलित करें, इस पर हमने कोर्स किया, जिसमें 205 लोगों ने लाइफ कोर्स किया। यहाँ पर कुछ लोग उपस्थित भी होंगे। फिर तंत्र पर बहुत ज़्यादा लोगों की डिमांड थी और तंत्र बहुत ही मिस्टिक सा सब्जेक्ट रहा है, तो तंत्र का अभ्यास 65 लोगों ने किया। मैं आप लोगों को यह कहना चाहूँगा जिन्होंने लाइफ कोर्स किया है और तंत्र कोर्स किया है कि वो लोग नियमित ध्यान के लिए गुरुकुल आना शुरू करें, क्योंकि कल जिन लोगों ने इंट्यूटिवली गुरुकुल की भूमि को स्कैन किया है वो इसकी पावर को पहचान पा रहे हैं, किस प्रकार से मन स्थिर हो जाता है, किस प्रकार से नए विचार आने लगते हैं, किस प्रकार से आप एक अलग ही जोन में प्रवेश कर जाते हैं। तो उसका खूब लाभ लीजिए और एकजुटता दिखाते हुए कार्यक्रम आप लोग जिम्मेवारी लीजिए कि भाई ध्यान का कार्यक्रम मैं आके लीड करूंगा। सभी आचार्य करा सकते हैं, पर हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ध्यान से परिचय करवाएं कि ध्यान क्या है, व्यवहारिक ध्यान क्या है, जिससे आप परफेक्शन पा सकते हैं, सिद्धियां पा सकते हैं, जिससे आप सही दिशा में सोच सकते हैं, जिससे आप अपने आप को स्वस्थ कर सकते हैं। इस साल हम लोग गुरुकुल में ज्योतिष और वास्तु के कोर्स करवाएंगे, क्योंकि ज्योतिष को वेदों का तीसरा नेत्र कहा जाता है। तो वेदों को समझने के लिए जो सबसे पहला विषय है वो है ज्योतिष। तो मैं चाहता हूँ ज्योतिष और पंचांग, क्योंकि पंचांग के आधार पर सारा का सारा हिंदू कल्चर, हिंदू संस्कृति और हमारे जो जीवन शैली है वो पंचांग पर आधारित है। मैं चाहता हूँ कि हमारे सभी लोग पंचांग को पढ़ना सीखें, विशेषकर जो नई पीढ़ी है वो पंचांग को पढ़ना सीखे, ज्योतिष को समझे। इक्यावन बरस की उम्र, बानवे में काम शुरू किया, नाइन्टी टू में इकतीस बरस हो गए हैं। और मैं आज कहूँ कि कोई कितना ही भाषण देता रहे कि ज्योतिष में कुछ नहीं है, मैंने तो ज्योतिष के प्रति लोगों की जिज्ञासा को बढ़ते हुए ही देखा है, कम तो कुछ हुआ नहीं। क्या आप लोग भी इसे तस्दीक करते हो? तो क्या ये ज़रूरी नहीं है कि उसको आधुनिक परिवेश में समझ लिया जाए? इसका अर्थ क्या है? आप लोग जाकर भी ज्योतिष इस प्रकार से पढ़ाएं किसी को भी कि ये जन्म पत्री ठीक ऐसे है कि तुम राजा हो और तुम्हारे मंत्रालय के बारह कमरे हैं और पहला कमरा तुम्हारा पीआर देखता है। पीआर में क्या होता है कि भाई ये आदमी कैसा है, लोग पूछते हैं ना, वो तुम्हारा पहला कमरा बताता है, यानी पहला खाना बताता है। पैसा कैसा है, कैसे आएगा, दूसरा खाना बताता है, कैसे आएगा। तो क्या सिस्टम होना चाहिए, क्या वातावरण होना चाहिए, वो राशि बताती है। इस सरल भाषा में गुरुकुल में बच्चों के लिए ज्योतिष सिखाया जाएगा और ताकि बच्चे अपने क्लासेस में अपने सहपाठियों के साथ रिलेट करते हुए अपनी इस अवेयरनेस को और प्रगाढ़ करें और अपनी जन्मपत्री से यह मार्गदर्शन पा सकें कि मुझे कैसे सही से सोचना चाहिए, जीवन के किस संदर्भ में ये बारह कमरे अलग-अलग संदर्भ के हैं, किस प्रकार से किस संदर्भ में मुझे क्या अप्रोच रखने से सफलता मिलेगी। इस दृष्टिकोण से अपने यहाँ पर ज्योतिष और वास्तु दोनों सिखाए जाएंगे, बहुत बेसिक फॉर्म में, बहुत बेसिक, अ, उसमें। और मैंने कहा है टीम पाँच सात हज़ार रुपये में यह कोर्स की व्यवस्था करे ताकि खाना और वो सब व्यवस्थित हो सके। और बीस परसेंट सीट निःशुल्क होंगी कि जो कहे मैं पाँच सात हज़ार भी नहीं दे सकता, भाई तुम बिल्कुल निःशुल्क आके यह कोर्सेज को करो, ताकि हम विश्व गुरु भारत की संकल्पना को साकार कर सकें। ठीक इसी के साथ मंत्रोच्चारण के कोर्सेज, यज्ञ कैसे करें और हमारी परंपरा से जुड़े हुए और बहुत सारे वो पहलू जिसके बारे में एक बुनियादी समझ होनी ज़रूरी है, उसके लिए शॉर्ट ड्यूरेशन प्रोग्राम इस बरस हम लोग चलाएंगे। अभी, हम्म, शुरुआत करी है गुरु पूर्णिमा के उपलक्ष्य में सर्वेयर्स के लिए फ्री ट्रेनिंग।
सर्वेयर्स, ताकि वो सही नक्शा बना सके। और उनकी फ़ीस को स्टैंडर्डाइज कर दिया है ताकि देश भर में उनको सम्मान मिले। MahaVastu की ओर से उनको पहचान दी गई है, परिचय पत्र दिए गए हैं। अभी अपने इस कार्यक्रम में कर्नाटक से एक ऑटोकैड सिखाने वाले एक्सपर्ट भी आए। उन्होंने कहा मैं ऑटोकैड सिखाना चाहता हूँ। आगामी वर्ष में हम लोग फ्री में ऑटोकैड सिखाएंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ऑटोकैड सीखकर सर्वे कर सकें और अपना रोज़गार सुनिश्चित कर सकें। ये भी महागुरुकुल की ओर से एक स्किल डेवलपमेंट का प्रोग्राम निःशुल्क प्रदान किया जाएगा। इसके अलावा इस महासंकल्प में आप सभी की बहुत ज़्यादा भागीदारी की ज़रूरत है। जो लोग एक जॉब के जैसे काम करना चाहेंगे उनका भी स्वागत है, और जो लोग सिर्फ योगदान देना चाहेंगे कि भाई मुझे कुछ काम बता दीजिए, मैं हफ्ते में चार घंटे नियमित रूप से निकालकर ये काम रिमोटली बैठ के भी कर दूंगा। उदाहरण के लिए कोई प्रोक्योरमेंट्स का ही काम है तो कोई जिम्मा ले सकता है कि मुझे समझ है कि मैं सही दाम में सही चीज़ें गुरुकुल के लिए प्रोक्योर करने का जिम्मा लूँगा। और भी ऐसे बहुत सारे जिम्मे हैं जो घर में बैठ के लिए जा सकते हैं। तो इसको साधना की दृष्टि से अपनी कर्म साधना गुरुकुल में आप सहयोगदान के रूप में दीजिए, ऐसा मेरा आवाहन है, ताकि आपकी एनर्जी सार्थक कार्यों में लगे और मिलजुल कर हम इस महासंकल्प विश्वगुरु भारत की संकल्पना को साकार कर सकें। महागुरुकुल में मेंबरशिप के लिए सभी लोग बहुत समय से कह रहे हैं कि एक सिस्टम सा बन जाए, एक व्यवस्था बन जाए, ताकि मेंबर्स यहाँ पर आकर कभी तीन दिन के लिए गुरुकुल में ही रह सके। यहाँ की एनर्जी बहुत पावरफुल है, बहुत पॉजिटिव इफेक्ट मिलते हैं। अभी रहने की व्यवस्था सीमित सी व्यवस्था है, लगभग तीस लोग गुरुकुल में रह सकते हैं। तो यह एक कार्यक्रम अपने आप आप लोग ही एक समिति बनाकर शुरू कर लीजिए कि एक मेंबरशिप रख ली, कोई इसका जिम्मा ले लेगा कि भाई तीस लोग आए तो ध्यान का शिविर हो गया, यहाँ पर आके बैठ के ध्यान किया, यहीं भोजन किया, यहीं रहे और यहीं से अपना वापस घर चले गए। ऐसा बहुत सारे लोग चाहते हैं कि वो तीन महीने में एक बार आके, कम से कम तीन महीने में एक बार आके तीन दिन का ध्यान करके चले जाएं। बस बोले हम यहाँ आएँ, यहीं रहें, यहीं खाएं, यहीं ध्यान करें, बस इतना हो जाए। इन कोर्सेज के बारे में ये सब कोर्सेज के बारे में और अधिक जानकारी नेट पर, वेबसाइट पर अवेलेबल हो जाएगी। ये मेरे मन के भाव थे, इसके पीछे का मर्म क्या है वो मैंने आपके साथ रखा। पर मेरा आवाहन गुरु पूर्णिमा पर यदि मुझे आप कुछ स्नेह, कुछ प्यार, कुछ शुभकामनाएं देने के लिए आए हैं तो मैं आपसे उस एकजुटता को चाहता हूं कि हम लोग मिलकर एक टीम वर्क करें और जीवन का कुछ समय, दस परसेंट समय अपने कर्म का दान करें योगदान के रूप में, और गुरुकुल में अपने कर्म का दान ये छोटे-छोटे कार्यक्रम बनाने के लिए हम करें। यह भागीदारी मैं आपसे चाहता हूँ, इसके लिए मैं आपका आवाहन करता हूँ और आप टीम से मिलकर अपना इंटेंट दे सकते हैं। और इस साल कुछ महा करते हैं सच में। ढेर सारे स्नेह के साथ हार्दिक शुभकामनाएं। महानमः, महानमः, महानमः।